अब क्या बोलूँ इस सीरीज़ के बारे में, मतलब
कुछ भी कुछ भी।
दिखा रहे हो, मतलब क्या सोचा राइटर ने, मतलब अजीबो गरीब लिख देते हैं, ऑडियंस तो है ही पागल, वो तो देख ही लेगी इन चीज़ों को। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ हसमुख वेब सीरीज़ के बारे में, जो अभी नेटफ्लिक्स पर आई है, पता नहीं क्यों आई है। टोटल इसके अंदर दस एपिसोड हैं और इसे डायरेक्ट किया है निखिल गोंजाल्विस ने और गोंजाल्विस, और इसके अंदर कास्ट है वीर दास, Ranvir Shorey, Ravi Kishan और Amrita Bagchi और बाकी अन्य कलाकार। अब कहानी पे आते हैं। तो एक इंसान जो है वो कॉमेडियन बनना चाहता है, नहीं मैं क्लियर कर देता हूँ, स्टैंड अप कॉमेडियन बनना चाहता है, इस जैसा तो बिल्कुल भी नहीं, बड़ा ही सिंपल सा कॉमेडियन बनना चाहता है। उसका नाम है हसमुख, जिसे प्ले किया वीर दास ने। और एक दिन ये अपने गुरु से कहता है कि मुझे स्टेज पे जाना है, मुझे एक स्टैंड अप कॉमेडी करनी है। तो इसका गुरु से धिक्कार देता है और कहता है,
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
फिर क्या, हसमुख का दिमाग सनकता है और अपने गुरु का कत्ल कर देता है। अपने गुरु का मर्डर करने के बाद ये स्टेज पे जाता है और कॉमेडी करता है और पूरी जनता को लोटपोट, मतलब हंसा के लोटपोट कर देता है। देखो एक बात मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ, इस सीरीज़ में कोई भी ढंग का जोक तो है नहीं, और ये जितने भी लोगों ने ये हंसने की एक्टिंग की, ये तो पता ही है एक्टर है, और इतनी वाहियात ओवर एक्टिंग कर रखी है इन्होंने, देख के भी चिढ़ हो रही थी। इसमें हसमुख का एक साथी दिखाया गया है जिमी, जिसे प्ले किया है Ranvir Shorey ने, तो वो इसका मैनेजर बनता है। जिमी और हसमुख इन दोनों को पता चलता है कि जब हसमुख कत्ल करता है किसी का तो इससे अच्छी कॉमेडी निकलती है, इसमें अंदर कॉन्फिडेंस आता है।
माँ की आंख।
तो सबसे पहले ये फेमस होता है अपने ही राज्य में, उत्तर प्रदेश में, और फिर इसकी वीडियो वायरल होती है। ये मुंबई में ये किसी कोई शो चला रहा होता है, अलंकार ऐसे कुछ टीवी चैनल का नाम होता है, तो वहाँ तक पहुँचती है इसकी वीडियो। वहाँ से इसको लाने के लिए कहा जाता है कि इसको लेके आओ मुंबई, ताकि ये यहाँ पे अलंकार चैनल के ऊपर स्टैंड अप कॉमेडी करे। तो हसमुख का मैनेजर जिमी वो मुंबई में बंदे ढूंढता है हसमुख के लिए, ताकि वो हसमुख उनको मार सके और कॉन्फिडेंस ला सके, स्टेज पर जाके अच्छी कॉमेडी कर सके। हसमुख कत्ल पे कत्ल करे जा रहा है और ना तो उधर उत्तर प्रदेश की पुलिस को पता चल पाया था, ना यहाँ मुंबई पुलिस को पता चल पाया है। अब ये सस्ता नशा फूंक कर स्क्रिप्ट लिखी थी क्या? और लास्ट का सीन तो ज़बरदस्त है, हसमुख और जिमी दोनों बजाते हैं, पुलिस को कुछ पता नहीं चलता, क्योंकि
ये अंधा कानून है।
इस सीरीज़ के दो तीन शुरू के एपिसोड इसके अंदर आप इंटरेस्ट ले पाएंगे, फिर इसके बाद इसके अंदर अपना इंटरेस्ट रख पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब एक्टिंग की बात करें, एक्टिंग में एक ही इंसान जिनको मैं कहूँगा कि Ravi Kishan, उनकी एक्टिंग छोड़कर बाकी उन्होंने जो ठरकपन किया है ना, कसम से बड़ा ज़बरदस्त किया है। बाकी सबकी एक्टिंग एकदम बकवास सी लगी। कोई किसी से प्यार कर रहा है वो एक्सप्रेशन लेस है, किसी की फटी पड़ी है तब भी वो एक्सप्रेशन लेस है। वैसे जब इसका ट्रेलर रिलीज़ हुआ था ना, उस वक्त इतनी कुछ खास लगी नहीं थी, बट क्या करें, काम है, देखनी पड़ती है, झेलनी पड़ती है ऐसी सीरीज़ को। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा three out of ten star. अगर आप लोगों ने ये देखी है तो रख सकते हो अपने विचार, पढ़ने में मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मैं पढ़ूंगा, आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।